Hello everyone, welcome back to our channel KN ACADEMY. So इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Deloitte, Wipro and Volvo के off campus drive के बारे में। ओके, सो स्टार्ट करते हैं first opportunity which is from Deloitte. So guys, Deloitte की जो off campus drive है वो काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाली है because यहाँ पे डिफरेंट डिफरेंट रोल्स के लिए यहाँ पे स्टार्ट हो चुकी है हायरिंग Deloitte की। अगर मैं बात करूँ यहाँ पे जो जॉब टाइटल होने वाला है वो आपका यहाँ पे एनालिस्ट। सो Deloitte की जो हायरिंग है वो एनालिस्ट की पोजीशन पे हायरिंग हो रही है एंड आपकी जॉब लोकेशन यहाँ पे होने वाली है हैदराबाद। अगर मैं बात करूँ यहाँ पे सबसे फर्स्ट जॉब रोल के बारे में तो यहाँ पे आपको होने वाला है डेवलपमेंट एनालिस्ट। ओके, जिसमें बेसिकली आपका टोटल डेवलपमेंट वाला रोल होने वाला है जिसमें आप A S P dot net, SharePoint, S Q L server, Azure, ServiceNow and PeopleSoft, इसमें एस सी पी, हाना, हैंडूप, सारे टेक्निकल चीज़ों में आप यहाँ पे अ, काम करने वाले हैं। सो आपका टेक्निकल रोल होने वाला है डेवलपमेंट एनालिस्ट। अगर मैं बात करूँ सेकंड रोल की जो आपका होना है बिजनेस सॉल्यूशन एनालिस्ट बी और क्यू ए, इसमें आपका टेस्टिंग रिलेटेड जॉब रोल होने वाला है। थर्ड अगर मैं बात करूँ यहाँ पे सिस्टम एनालिस्ट, ओके, सो आपका ये फंक्शनल रोल होने वाला है जिसमें आप deploy, maintain, support applications, IT infrastructure and using Microsoft platform like technology including SharePoint, SQL Server, ERP and SCCM and SolarWinds, ServiceNow, virtualization. So इस तरीके से आपका यहाँ पे फंक्शनल रोल होने वाला है। तो थ्री डिफरेंट रोल्स के लिए यहाँ पे हायरिंग हुई है। ये आपका यहाँ पे है सिस्टम एनालिस्ट का है, एक आपका डेवलपमेंट एनालिस्ट का एंड आपका बिजनेस सॉल्यूशन एनालिस्ट का। तो ये काफी अच्छी अपॉर्चुनिटी होने वाली है क्योंकि यहाँ पे थ्री डिफरेंट रोल हैं तो आपकी डिफरेंट डिफरेंट पोजीशंस के लिए इसमें अप्लाई कर सकते हैं। सो जल्दी से जल्दी जाकर जाके इसमें आपको अप्लाई करना है। अगर मैं बात करूँ second opportunity which is from and इसके सॉरी इसमें हम क्वालिफिकेशन क्राइटेरिया मैंने डिस्कस नहीं किया, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि क्वालिफिकेशन क्राइटेरिया क्या है। इसमें बी, बीटेक और एमसीए के स्टूडेंट्स अप्लाई कर सकते हैं विद 60% और 6.5 CGPA and you should have excellent analytical skills, communication skills and अगर आप जिस भी रोल के लिए अप्लाई कर रहे हैं उसके रिलेटेड आपको स्किल्स होने चाहिए। ओके, तभी आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। Now talking about the second opportunity which is from Volvo. They are hiring for associate software engineer and uh, यहाँ पे काफी अच्छी पोजीशन होने वाली है, टेक्निकल जॉब रोल है आपका एसोसिएट सॉफ्टवेयर इंजीनियर का। एंड यहाँ पे आप देख सकते हैं कि capacity to explain complex technical aspect verbally and documentation. Okay, committed to inspire, develop and motivate colleagues, passion for innovation and new technology. So इसमें भी आपका टेक्नोलॉजी के रिलेटेड आपका वर्क होने वाला है। सो आपको डिफरेंट डिफरेंट स्किल सेट यहाँ पे होना चाहिए जो यहाँ पे मेंशन है, लाइक किस तरीके से आप डॉक्यूमेंटेशन कर सकते हैं, किस तरीके से टेक्निकल एक्सप्लेनेशन एक्सप्लेनेशन कर सकते हैं, वो सारी चीजें आपके पास होना चाहिए। अगर मैं बात करूँ यहाँ पे जॉब लोकेशन का, तो आपका जॉब लोकेशन यहाँ पे होने वाला है बेंगलोर, ये आपकी आईडी होने वाली है। Okay, and last application date आपके यहाँ पे सिक्सटीन जून। सो आप सिक्सटीन जून से पहले पहले इसमें अप्लाई कर सकते हैं। Now talking about the third opportunity which is from Wipro, they are hiring for trainee. ये आपकी फ्रेशर की जॉब अपॉर्चुनिटी होने वाली है एंड अगर मैं बात करूँ यहाँ पे रिक्वायरमेंट की, तो क्वालिफिकेशन की क्या रिक्वायरमेंट है, इसमें बीटेक और B C S and I T students apply कर सकते हैं and M C A. Okay, so B BTech और एम सी ए ग्रेजुएट इसमें अप्लाई कर सकते हैं, 2023 पास आउट। सो ये जॉब जो है वो ओनली 2023 बैच के लिए है। इसमें आपको होना चाहिए knowledge of software development life cycle, S D L C की आपको नॉलेज होना चाहिए, principle of automation testing and some exposure might be desirable. Okay, so basically आपको थोड़ा सा, अ, आइडिया होना चाहिए ऑटोमेशन टेस्टिंग के रिगार्डिंग। यहाँ पे होना चाहिए knowledge of system testing, software quality test, assurance best practices and methodology, and, uh, D B two के आपको नॉलेज होना चाहिए लाइक एसक्यूएल की, writes intermediate SQL queries, experience with system implemented, should be able to think test cases beyond test plan provided. So basically यहाँ पे थ्री जो मेन, uh, रिक्वायरमेंट है वो बताई गई है, जैसे आपको SDLC की नॉलेज होना चाहिए, थोड़ा सा प्रोग्रामिंग की नॉलेज होना चाहिए, also database like SQL queries के आपको नॉलेज होना चाहिए, एंड ऑल्सो आपको यहाँ पे ऑटोमेशन टेस्टिंग। ओके, सो इस ए भी काफी अच्छी अपॉर्चुनिटी होने वाली है। टेक्निकल रोल है, एज अ ट्रेनी आप वर्क करने वाले हैं स्टार्टिंग में। जॉब लोकेशन आपका यहाँ पे होने वाला है कोयम्बटूर। ओके, सो, uh, अपनी स्किल्स के अकॉर्डिंग आप, uh, जिस भी रिलेवेंट अपॉर्चुनिटी के लिए सर्च कर रहे हैं तो उसमें अप्लाई कर सकते हैं Deloitte, Wipro एंड Volvo में। I hope you like the video. Thank you guys, thanks for watching.